आज मैं पनीर टिक्का की ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिससे बिना ओवन के बना सकते हैं, बिना तंदूर तवा पर बनाने का सबसे आसान तरीका, एकदम शादियों पार्टियों वाली पनीर टिक्का घर पर बनाएँगे सबसे आसान तरीके से। तो चलिए बिना देर के हुए बनाना शुरू करते हैं। हाय, मैं हूँ सीमा, स्वागत करती हूँ आपका अपने कुकिंग चैनल में। फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। पनीर टिक्का बनाने के लिए सबसे ज़रूरी है पनीर की क्वालिटी पर ध्यान देना। क्वालिटी मैटर रखती है, उसके अंदर मॉइस्चर जूसीनेस मैटर करती है। अगर जूसीनेस अंदर है तो पनीर टिक्का हमारी सबसे बेस्ट, बहुत टेस्टी बनेगी, इसमें कोई शक नहीं है और खाने में लाजवाब। पनीर हमेशा ऐसा ले जो कि पानी में बिल्कुल नहीं रखा हो, एकदम फ्रेश हो, तो सुपर टेस्टी आपके पनीर टिक्का बनेंगे। इस बात का खास ध्यान रखना ज़रूरी हो। यहाँ पे पनीर टिक्का के लिए हमने 250 ग्राम के करीब पनीर लिया है। मार्केट वाली पनीर है, एकदम फ्रेश पनीर है। इस सबको बड़े बड़े पीसेज में हमने कट कर लिया है और कंटीला चम्मच से सब में हल्के हल्के से कट लगा दिए, ये अंदर से और जूसीनेस इसका बढ़ जाए और पूरा मसाला अंदर तक चला जाए, जो बहुत ही ज़्यादा चटपटा और टेस्टी बनेगा। अब इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून मिर्ची पाउडर हमने यहाँ पे डाले हैं। हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें हमने हल्दी पाउडर ऐड किए हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालें, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। इसे और टेस्टी चटपटा बनाने के लिए यहाँ चुटकी भर चाट मसाला डालें। आप अपने क्वांटिटी के अनुसार कितने क्वांटिटी में आप पनीर टिक्का बना रहे हैं उस अकॉर्डिंग आप इसमें मसाला ऐड करें, चाट मसाला ऐड करें। वन टीस्पून इसमें हमने रिफाइंड ऑयल ऊपर से डाले हैं। कश्मीरी लाल मिर्च यहाँ पे हाफ टी स्पून इसमें हमने ऐड किया, इससे और ज़्यादा चटपटा बनेगा। और इस सबको मसालों को अच्छे से हम हल्के हल्के एक एक करके पीस को उठा के सबको इसमें मिलाएंगे कि अच्छे से मसाला कोट हो जाए चारों तरफ से। अब इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, जिससे स्वाद कमाल का बनेगा। अच्छे से सारे मसालों को मिलाकर और एक एक को कोट करेंगे कि सब मसाले बराबर मात्रा में सब पे अच्छे से लग जाए। अब देखिए यहाँ पे तैयार है। कुछ देर के लिए इसे हम रेस्ट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ पे गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा रखे हैं। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे, हल्के से इसे ग्रीस करके बनाएंगे। हमारी पनीर टिक्का टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी पूरी रहेगी। इसे हल्के से ग्रीस करके ही हम बनाएंगे। आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, हम यहाँ रिफाइंड में इसे ग्रीस किए हैं। यहाँ पे कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब सारे पीसेज को एक एक करके चम्मच से हम इसमें डालेंगे। यहाँ ढाई सौ ग्राम ही हमारे पनीर है, तो सारे पीसेज इसमें इजीली आ जाएंगे। सबको एक एक करके चम्मच से हमने इस पर डाल देने हैं। एक बात ध्यान देना है कि इसमें गैस फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं हो, हाई टू मीडियम पे इसे रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे कि अच्छे से सीकेगी भी नहीं और जलने लगेगी। तो इसलिए हाई टू मीडियम पे ही इसे रख के हम अच्छे से पकाएंगे। जो एक्स्ट्रा मसाला इसमें लगे हैं वो चम्मच से हम सारे को इसमें ऊपर से फैला देंगे। बहुत सुपर टेस्टी ये हमारी बन के पनीर टिक्का तैयार होंगे। फ्लेम को एकदम मीडियम में ही रखेंगे और ऊपर से इसे कवर पैक कर देंगे हम। यहाँ दो मिनट के लिए इसे हम सीखने देंगे। यहाँ पे अब इसको हम सबको पलट लेंगे एक तरफ से, जब ये ब्राउन हल्के से हो जाए।
तब दूसरी तरफ़ इसे पलट देंगे। देखिए, एक तरफ़ से बहुत अच्छे से सीख चुका है। एक एक करके सारे पीसेज को हम पलट देंगे। पनीर टिक्का को घर पे बनाने का सबसे इजी तरीका हमने आप सबसे बस शेयर किया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, मस्ट ट्राई रेसिपी है। जब भी कुछ अलग खाने का, चटपटा खाने का दिल हो, जब भी चाय के साथ कुछ खाने का दिल हो, तो इसे शाम के समय जब दिल करे इसे बनाएं, इंजॉय करें। घर पे जब मेहमान आए तो उन्हें चाय के साथ बना के दें। इसे आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं, आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। फ्राई किए हुए इसे आप दो दिन तक इसे रख सकते हैं और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और इसे आप गर्मा गर्म खाना चाहें तो इसे आप मैरिनेट करके सारे मसाला डाल के इसे फ्रिज में एयर टाइट डब्बे में भर के रख सकते हैं। और जब भी दिल करे बनाना तो इसे आप सेक के ऐसे ही आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। मसाला पनीर टिक्का जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे। ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बहुत। इसे आप चाय के साथ, सलाद के साथ, धनिया चटनी के साथ, टोमेटो सॉस के साथ, आप जिसके साथ खाना चाहें बहुत ही कमाल के टेस्टी लगेंगे। ऊपर से हल्के से नींबू डाल के प्याज के साथ आप किसी चीज़ के भी साथ खाएं, इससे बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, इसे आप सफ़र में ले जा सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी पनीर मसाला टिक्का की रेसिपी आप सभी को बेहद पसंद आई होगी। और भी पनीर टिक्का की रेसिपी के लिए और नई नई रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। रेसिपी अगर पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलती हूँ ऐसी एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।